chandrayaan three के आखिरी सत्रह मिनट। तो दोस्तों दिल थाम के बैठिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चंद्रयान थ्री आज यानी तेईस अगस्त को शाम छः बजकर चार मिनट पर चांद की सतह पर लैंड करेगा। वैज्ञानिकों का कहना है कि लैंडिंग के आखिरी सत्रह मिनट सबसे अहम होंगे। आखिरी सत्रह मिनट ISRO के वैज्ञानिक भी दिल थामकर बैठने वाले हैं। सॉफ्ट लैंडिंग के इन आखिरी पलों को सेवनटीन टाइम्स ऑफ टेरर कहा जा रहा है। चांद के साउथ पोल पर उतरने से दो घंटे पहले ISRO लैंडर मॉडल विक्रम और चंद्रमा की स्थितियों के आधार पर तय करेंगे कि उस समय उतरना उचित होगा या फिर नहीं। अगर कोई भी फैक्टर तय पैमाने पर नहीं रहा तो लैंडिंग सत्ताईस अगस्त को टल सकती है। तो आइए जानते हैं आखिरी सत्रह मिनट का खेल क्या है। वैज्ञानिकों का कहना है कि लैंडिंग के आखिरी सत्रह मिनट सबसे अहम होंगे। इन आखिरी पलों में ISRO के वैज्ञानिकों समेत सभी की धड़कनें बढ़ने वाली हैं। चांद पर लैंडिंग चार चरणों में होगी। Number one, rough braking phase. Command मिलते ही लैंडर विक्रम पच्चीस किलोमीटर की ऊंचाई से चांद की सतह की तरफ बढ़ना शुरू करेगा। सात सौ पचास किलोमीटर दूर होगा तब विक्रम लैंडिंग साइट से स्पीड एक पॉइंट छह किलोमीटर पर सेकंड होगी। छह सौ नब्बे सेकंड के दौरान विक्रम के सभी इंजन स्टार्ट होकर उसकी रफ्तार कम करेंगे। सात पॉइंट चार किलोमीटर की ऊंचाई पर होगा। तीन सौ अट्ठावन मीटर पर सेकंड सतह के समांतर होगी स्पीड। नीचे आने की रफ्तार इकसठ मीटर पर सेकंड रह जाएगी। Number two, altitude hold phase. Vikram चांद की सतह की फ़ोटो खींचेगा और पहले से मौजूद तस्वीरों से उनकी तुलना करेगा। चंद्रयान टू के समय यह अड़तीस सेकंड का चरण था, जिसे घटाकर दस सेकंड कर दिया गया। छह पॉइंट आठ किलोमीटर रह जाएगी ऊंचाई। सतह के समांतर स्पीड तीन सौ छत्तीस मीटर पर सेकंड और नीचे आने की स्पीड उनसठ मीटर पर सेकंड रह जाएगी। Number three, fine braking phase. एक सौ पचहत्तर सेकंड तक चलता रहेगा यह चरण। लैंडिंग की पोजीशन पूरी तरह से वर्टिकल होगी। यह सबसे कठिन चरण होगा। पिछली बार इसी दौरान चंद्रयान टू क्रैश हो गया था। तेरह सौ से आठ सौ मीटर के बीच हो जाएगी सतह से ऊंचाई। विक्रम के सभी सेंसर शुरू होंगे। लैंडर के सेंसर चांद की सतह पर लेजर किरणें डालकर लैंडिंग के लिए सही जगह खोजेंगे। Number four, terminal descent phase. अगले एक सौ इकतीस सेकंड में लैंडर सतह से एक सौ पचास मीटर ऊपर रह जाएगा और गति होगी साठ मीटर पर सेकंड। विक्रम का हेडर्स डिटेक्शन कैमरा सतह की फोटो लेगा।
अगर सब सही दिखा तो विक्रम तिहत्तर सेकंड में चांद पर उतर जाएगा। नो गो कंडीशन होगी तो एक सौ पचास मीटर आगे फिर से सतह चेक करेगा और अगर सब कुछ ठीक रहा तो लैंड करेगा। सॉफ्ट लैंडिंग के लिए लैंडर की स्पीड एक पॉइंट छह आठ मीटर पर सेकंड रहेगी। तो चलिए अब जानते हैं कि लैंडिंग के बाद का प्रोसेस क्या होगा। लैंडिंग के बाद रैंप खुलेगा और प्रज्ञान रोवर धीरे से नीचे आएगा। सॉफ्ट लैंडिंग के बाद विक्रम लैंडर कुछ देर स्थिर खड़ा रहेगा और आसपास उड़ रही धूल हटने का इंतजार करेगा। फिर विक्रम लैंडर खुलेगा और उसमें से प्रज्ञान रोवर धीरे धीरे उतरेगा। इस पूरी प्रक्रिया में तीन घंटे लग सकते हैं। अहम घड़ी तब आएगी जब विक्रम लैंडर प्रज्ञान रोवर की और प्रज्ञान रोवर अपने लैंडर की फ़ोटो खींचेगा। इसके बाद चांद के ऊपर ली गई पहली सेल्फी बेंगलुरु के मिशन कमांड सेंटर में भेजी जाएगी।